अस्सलाम वालेकुम DevGeeks, this is Mohammad Aamir Malik from Mr DevGeek. इस वीडियो में हम React Native में deep linking को इम्प्लीमेंट करेंगे Firebase Dynamic Links को यूज़ करते हुए। So without wasting further time let's get started. ये मैं आपको एक बेसिक प्रोजेक्ट जो मैंने क्रिएट किया है ये मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे सिंपल हमारे ऐप डॉट जे एस में मैंने एक नेविगेशन, स्टैक नेविगेशन ही इम्प्लीमेंट की है और मेरे पास दो स्क्रीन्स मैंने क्रिएट की हैं, एक होम स्क्रीन है, एक पोस्ट डिटेल्स है। पोस्ट तो नहीं है, product detail है। तो खैर मैं आपको ओवरव्यू दिखा देता हूँ। इसमें हमारे पास होम है, ये हमारा होम है जिसमें हमने प्रोडक्ट्स फेच की हैं एपीआई की मदद से। ये सारा कोड आपको मिल जाएगा। डमी जेसन फ्री एपीआई है जो हमें प्रोडक्ट्स का डेटा और, और भी काफ़ी चीज़ों, यूज़र्स वगैरह का डेटा हमें प्रोवाइड करता है। इसको यूज़ करते हुए मैंने प्रोडक्ट्स को फेच किया है। ये हमारा होम स्क्रीन है, यहाँ पे हमारे पास प्रोडक्ट्स शो हो रही हैं। लिमिटेड प्रोडक्ट्स मैंने यहाँ पे फेच किए हैं। तो खैर ये हमारा टॉपिक नहीं है, हमारा टॉपिक ये है कि हमें deep linking को इम्प्लीमेंट करना है। फॉर एग्जांपल अगर मैं इस आईफोन 9 पे जाऊँ और इसको शेयर करूँ, अब यही ऐप अगर दूसरे यूज़र्स के पास है, यहाँ पे मैं शेयर पे क्लिक करूँगा, मुझे मेरे पास एक लिंक जनरेट हो जाएगा। वो लिंक मैं अपने किसी भी फ्रेंड शेयर करूँ और वो उस लिंक पे क्लिक करें तो वो इसी स्पेसिफिक product पे आ जाएँ। अगर उनके पास ऐप इंस्टॉल्ड होगी तो वो इस प्रोजेक्ट पर आ जाएंगे। अगर ऐप इंस्टॉल्ड नहीं होगी तो पहले ऐप जैसे यूज़र लिंक पे क्लिक करेगा तो वो उसको ऐप स्टोर, अगर वो आईफोन में है तो ऐप स्टोर ओपन करेगा और अगर एंड्रॉयड में है तो प्ले स्टोर की तरफ जाएगी। पहले वो ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड होगी, डाउनलोड होने के बाद फिर वो ऐप जब ओपन करोगे तो फिर आपको उस लिंक का डेटा मिल जाएगा। उसकी आगे जो कॉन्फ़िगरेशन होती है उसे हमें उस लिंक से, फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे इस product की आईडी को सेंड कर रहा हूँ तो मुझे उस product की आईडी को उस लिंक में से स्प्लिट करवा के निकालना होगा। उस आईडी को निकालूंगा, फिर मैं उसमें से डेटा फेच करूँगा। ये सारा प्रोसीजर जो है मैं आपको इस वीडियो में करके दिखाऊंगा कि किस तरह हम इस फीचर को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं deep linking के साथ। हमारे पास Firebase का एक प्रोजेक्ट होना चाहिए क्योंकि हम इसमें Firebase को इम्प्लीमेंट करने वाले हैं, Firebase का जो Dynamic Links है उसको इम्प्लीमेंट करने वाले हैं। पहले तो मैं अपनी वेबसाइट पे जाऊंगा। यहाँ पे इस वेबसाइट में मैंने फ़िलहाल तो सिर्फ दो ही आर्टिकल्स हैं यहाँ पे, और इसमें मैंने deep linking को किस तरह इम्प्लीमेंट करें यहाँ पे कंप्लीट डिटेल्स इसकी मैंने प्रोवाइड की है। Firebase की अपनी डॉक्यूमेंटेशन भी है मगर उसमें कुछ स्टेप्स हैं कुछ स्टेप्स नहीं हैं, इसलिए फिर मैंने अपने ही ब्लॉग पे इस, इस पोस्ट को अपलोड किया है ताकि यहाँ पे और ज़्यादा इजी हो जाए। जो एक पिक्चर है कि यूज़र ने इस लिंक पे क्लिक किया, अगर ऐप इंस्टॉल्ड हुई तो सीधा वो उस ऐप की तरफ ले जाएगा यूज़र को और उस स्पेसिफिक product को ओपन कर देगा यूज़र के मोबाइल में। और अगर दूसरा केस हमारे पास है कि ऐप इंस्टॉल्ड नहीं है तो वो पहले ऐप स्टोर या प्ले स्टोर की तरफ जाएगा, वहाँ से ऐप को डाउनलोड करेगा, डाउनलोड करने के बाद फिर उस ऐप की तरफ जाएगा और जो भी वो product होगी फिर उसको वो फेच करके इस मोबाइल में आपको नेविगेट भी करवा देगा। इसमें हम नेविगेट भी करवाएंगे यूज़र को।
तो खैर हमारे पास पहले ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। अगर आपके पास Firebase का सेटअप है, पहली चीज़ हमें Firebase का सेटअप करना है ताकि हम अपनी ऐप में Firebase की जो बाकी पैकेजेस हैं वो यूज़ कर सकें। अगर आपके पास Firebase का सेटअप है तो आप इस स्टेप को स्किप करके सेकंड स्टेप की तरफ जा सकते हैं। मेरे पास सेटअप भी मैं आपको करके दिखाऊंगा। हम लोग सेटअप वाले उस पर जाएंगे, ब्लॉग पे, Blogpost पे हम लोग आए। हमें क्या करना है, सबसे पहले इस पैकेज को इंस्टॉल करना है अपनी ऐप के अंदर। अच्छा, ये जो हमारी ऐप रनिंग पे है, सबसे पहले आपने ये करना है कि जो भी आपका, जो आप अगर आपकी ऑलरेडी ऐप रनिंग पे हो उसको आपने क्लोज़ कर देना है इस तरह। हमने कंट्रोल सी करके इसको क्लोज़ कर दिया। अब उसके बाद हम इस पैकेज को इंस्टॉल करेंगे, वरना प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, एरर्स वगैरह आ जाते हैं। एन पी एम हम इसको इंस्टॉल करेंगे, पर जब तक ये इंस्टॉल हो रहा है हम फर्दर स्टेप्स जो हैं इसके देख लेते हैं। अच्छा, दूसरा एक काम, जैसे ये पैकेज इंस्टॉल आपने कर लिया, अभी हमें एक प्रोजेक्ट क्रिएट करना है Firebase का। Firebase का जो प्रोजेक्ट क्रिएट करने के लिए हमें देखें इस लिंक पे जाना है, ये जो है Firebase console का। मैं यहाँ से सिंपल इसको कॉपी कर लेता हूँ और ये deep linking का ऑलरेडी मैं एक प्रोजेक्ट बना चुका था, मगर इस वीडियो, क्योंकि मैंने Blogpost जिससे बनाई है, तो मगर इस वीडियो के लिए मैं एक और क्रिएट कर रहा हूँ। एक प्रोजेक्ट ऐड करेंगे हम, ऐड प्रोजेक्ट, इसका नाम आप कुछ भी दे दें। मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ मिस्टर डीप लिंक, अगर ये हमें मिल जाता है तो deep linking मैं पूरा लिख देता हूँ यहाँ पे, मिस्टर deep linking, और मैं इसको कंटिन्यू कर दूंगा। यहाँ से कंटिन्यू, यहाँ पे एक अकाउंट सेलेक्ट करना है आपने, मैं default account Firebase, create project. यहाँ पे जब तक प्रोजेक्ट क्रिएट होता है हम फर्दर स्टेप्स देख लेते हैं इसके। इसका सेकंड स्टेप ये है कि हमें पैकेज नेम ऐड करना होगा आगे, जब हम अपनी प्रोजेक्ट क्रिएट करने के बाद सेकंड हमारा जो थर्ड स्टेप है वो add an Android app to Firebase, उसके लिए हमें पैकेज नेम चाहिए होगा। पैकेज नेम हमें किस तरह मिलेगा? अच्छा, React Native 0.71 से जो प्रीवियस वर्जन्स थे उसका पैकेज नेम हमें Android app, S R C, main और एंड्रॉयड मैनिफेस्ट में अगर आपका 0.71 से डाउनग्रेड वर्जन है तो यहाँ पे आपको टॉप में, फाइल के टॉप में मिल जाएगा। अब लेटेस्ट में यहाँ पे हमें वो पैकेज नेम नहीं मिलता 0.71 के बाद। वो पैकेज नेम आपको जावा से भी मिल सकता है, मैन एक्टिविटी डॉट जावा, यहाँ पे देखें ये टॉप पे आपकी ऐप का नाम होता है, package com dot deep linking जो भी आपका नाम होता है। यहाँ से इसको हमने कॉपी कर लिया, हमारा ऑलमोस्ट प्रोजेक्ट भी क्रिएट हो चुका है। मैं इसको कंटिन्यू कर लेता हूँ और इस वीडियो में मैं एंड्रॉयड के लिए सेटअप कर रहा हूँ, इंशाल्लाह iOS के लिए मैं आगे फर्दर वीडियोस क्रिएट करूँगा। फ़िलहाल इसमें एंड्रॉयड सेलेक्ट करूँगा मैं, पैकेज नेम जो हमने वहाँ से कॉपी किया है इसको ऐड कर देता हूँ मैं। ऑप्शनल है, अगर आप अपनी ऐप का निक नेम कोई भी ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं, मैं ऐड नहीं कर रहा। और इस, इसमें एस एच ए इस स्टेप को भी मैं स्किप करूँगा। अभी हम रजिस्टर ऐप करेंगे, इसको हमें बाद में S H A two fifty six को हम बाद में ऐड करेंगे।
अभी इसको डाउनलोड नहीं करना है, इसको नेक्स्ट करना है, नेक्स्ट करना है, कंटिन्यू टू कंसोल कर देना है। अच्छा, अब यहाँ पे प्रोजेक्ट ओवरव्यू और हम हमारी जो ऐप है वो क्रिएट हो चुकी है। प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट सेटिंग्स और डाउनग्रेड करके आपको नीचे आ जाना है और यहाँ पे हमें फिंगरप्रिंट ऐड करना है। उसके बाद हम लोग यहाँ से जो गूगल जेसन की फाइल है इसको हम डाउनलोड करेंगे। सबसे पहले हमें S H A two fifty six से जो फिंगरप्रिंट है वो ऐड करना है। किस तरह ऐड करेंगे, इसको स्क्रॉल डाउन करते हैं। ये हमारा स्टेप हो चुका है। अभी हमें साइन एंड रिपोर्ट जनरेट करवानी है अपने प्रोजेक्ट की। एंड्रॉयड में जाना है और सी डी एंड्रॉयड करके एंड्रॉयड में चले जाएंगे। यहाँ पे हम लोग आए, मैं यहाँ पे सी डी एंड्रॉयड और वहाँ से जो कॉपी की कमांड उसको ऐड कर देता हूँ। अच्छा, यहाँ पे जब हम लोग अभी हमारी ऐप जो है वो डिबगिंग मोड पे है, इसमें हमारे पास जो S H A two fifty six fingerprints generate होते हैं वो डिबगिंग के होते हैं। अगर आप रिलीज ए पी के के लिए फॉर एग्जांपल अगर आप की स्टोर वगैरह ऐड करते हो तो आपके पास दूसरे जनरेट होते हैं फिंगरप्रिंट्स, तो बाद में आपको फिर वो चेंज करने होते हैं। फिलहाल हमारे ऐप जो डिबगिंग में हम वही यूज़ कर लेते हैं। यहाँ पे देखें इसका जो वेरिएंट है डिबग वेरिएंट है और ये रिलीज़ वाला भी, ये भी कॉन्फ़िग इसकी डिबगिंग है, दोनों सेम ही है। आप इन दोनों में से सिर्फ इसके 256 वाला जो है ये कॉपी कर लें और हम इसको अपने प्रोजेक्ट के अंदर ऐड कर देते हैं। यहाँ पे ऐड फिंगरप्रिंट्स ऐड करेंगे, ये हमारे फिंगरप्रिंट्स ऐड हो चुके हैं। अब सिंपली आपने गूगल की जो फाइल है गूगल सर्विसेज डॉट जेसन इसको डाउनलोड कर लेंगे। इस फाइल को मैं डिलीट करके इसका नाम फिर से हमें इसको मैं रीनेम करूँगा और ये ब्रैकेट का जो वन है ये रिमूव कर दूंगा इसका। अब यहाँ से इसको कॉपी कर लें और अपने प्रोजेक्ट के आप ऐप में आए, आ, आपको ऐप के अंदर इसको मैं मिनिमाइज़ कर देता हूँ एंड्रॉयड ऐप, और इसको मैं करूँगा reveal in file explorer. App के अंदर आपको याद रहे इसको ऐड करना है वरना ये नहीं चलेगा। गूगल सर्विस ये ऐड हो चुका है, मैं यहाँ से इसको कट कर देता हूँ। यहाँ पे देखिए ये हमारी फाइल ऐड हो चुकी है। अब हमारे जो फर्दर स्टेप्स हैं वो हम देख लेते हैं। ये हम क्रिएट कर चुके हैं प्रोजेक्ट की सेटिंग में, डाउनलोड भी कर चुके हैं उसको अपने। अब इसका स्टेप सिक्स है, थोड़ी कॉन्फ़िगरेशन है एंड्रॉयड के लिए। इस लाइन ऑफ कोड को हमें कॉपी करना है और Android slash build dot Gradle के अंदर ऐड करना है। फिर से इसको मैं मिनिमाइज़ करता हूँ, एंड्रॉयड बिल्ड डॉट ग्रेडल, ये बिल्ड स्क्रिप्ट और डिपेंडेंसी, अच्छा इसको अच्छे से देख लेना, डिपेंडेंसीज के अंदर ही ऐड करना है इसको। यहाँ से हम सेव कर देंगे और सेकंड लाइन ऑफ कोड को हम कॉपी करेंगे, इसको एंड्रॉयड ऐप और उसके बिल्ड और ग्रेडल में। ये एंड्रॉयड है, हम बिल्ड और ग्रेडल के अंदर हैं, अभी ऐप के अंदर जाएंगे और इसके अंदर जो बिल्ड और ग्रेडल है उसके अंदर इसको ऐड करेंगे टॉप के ऊपर। सेव कर दिया। अच्छा, यहाँ तक ये जो हमारे स्टेप्स हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं, ये फाइनलाइज हो चुके हैं। फायरबेस हमारा ऐड हो चुका है, फायरबेस की जो बेसिक कॉन्फ़िगरेशन है वो ऐड हो चुकी है। Dynamic लिंक के स्टेप्स आगे अभी हम दोबारा फॉलो करेंगे। वो तो सिर्फ फायरबेस हमने ऐड किया था। फायरबेस का कोई भी जो हमारे पास पैकेजेस हैं उनको यूज़ करने के लिए कोई भी फीचर्स हैं, ऑथेंटिकेशन हो गया, बाकी सारी चीज़ें, उसके लिए हमें जो फायरबेस का बेस है उसको ऐड करना होता है, उसके बाद ही दूसरे फीचर्स उसके हम यूज़ कर सकते हैं। जो सेकेंड इसकी कमांड है इसको मैं कॉपी कर लूँगा, ये Dynamic Links की है, इसको भी मैं सिंपली इंस्टॉल कर लूँगा। अच्छा, याद रहे मैं इसको, हमें पहले इसको मैं रिमूव कर लूँ और सी डी बैकवर्ड जाएंगे हम अपने मेन प्रोजेक्ट में, हमें जो मेन प्रोजेक्ट का deep linking का जो फोल्डर है वहाँ पे हमने इसको इंस्टॉल करना है। यानी हम इंस्टॉल और ये हमने ऐड कर दिया, ये इंस्टॉल हो रहा है। हम लोग फर्दर देख लेते हैं इसके स्टेप्स। अच्छा, जैसे कि मैं आपको बताया, अब दोबारा फायरबेस कंसोल के अंदर जाना है, प्रोजेक्ट था। अच्छा, यहाँ पे जो आपके पास टैब्स हैं, इंगेज का टैब है, इंगेज के टैब के अंदर Dynamic Links है। फायरबेस का कोई भी फीचर यूज़ करने के लिए हमें उसको पहले अनेबल करना होता है। यहाँ पे गेट स्टार्टेड करेंगे और यहाँ पे एक आपको डोमेन सेलेक्ट करनी है। एग्जांपल डोमेन आप कोई भी ले सकते हैं। यहाँ पे मिस्टर, मैं लिखूंगा इसको मिस्टर डीप लिंक या deep linking, जो हमारे प्रोजेक्ट का नाम है सेम कर रहा हूँ। अब यहाँ से आपने सेलेक्ट कर देना है इसको, कंटिन्यू। अच्छा, ये कोई ऑलरेडी ले चुका है, शायद हो सकता है मैंने ही लिया हो इसको जब मैं टेस्ट कर रहा था। मिस्टर डीप लिंक ट्राई करते हैं, अगर ये हमें मिल जाए तो। मिस्टर डीप लिंक मिल चुका है, मैं इसको फिनिश कर देता हूँ। ये यूआरएल प्रीफिक्स जो है ये हमारा क्रिएट हुआ है, ये यूआरएल प्रीफिक्स है। इसके आगे हमें Dynamic लिंक क्रिएट करना है। एक न्यू Dynamic लिंक पे क्लिक करता हूँ मैं। अच्छा, स्लैश, ये तो हमारा बेस हो गई, बेस यूआरएल हो गया। उसके बाद ये स्लैश के बाद आप यहाँ पे कुछ भी अगर चेंजेस वगैरह करना चाहें तो कर सकते हैं, मगर मैं डिफ़ॉल्ट ही रख रहा हूँ, इसको मैं नेक्स्ट करूँगा। और यहाँ पे देखें एग्जांपल के इनो तौर पे दिया, अगर आप गूगल डॉट कॉम भी लिख सकते हैं, अगर आपके पास वेबसाइट्स नहीं अवेलेबल, अगर आपकी वेबसाइट अवेलेबल है तो आप अपनी वेबसाइट भी लिख सकते हैं। मैं यहाँ पे मिस्टर डेवगीक लिख रहा हूँ और यहाँ पे आप कुछ भी नाम दे दें, मिस्टर डीप लिंक, वो जो सेम नेम मैं यहीं पे प्रोवाइड कर रहा हूँ, डीप लिंक। नेक्स्ट, आईफोन के लिए सेटअप नहीं कर रहे तो open the deep link in the in a browser, इसको हम ही सेलेक्ट रहने देंगे, नेक्स्ट कर देंगे। मगर एंड्रॉयड में हमें ऐप को सिलेक्ट करना है और इसकी सेटअप करना है। एंड्रॉयड ऐप जो जो भी हमारी हमने इसको सिलेक्ट कर दिया, कॉम डॉट deep linking.
नेक्स्ट करेंगे। अच्छा, ये जो मेटा टेक्स्ट है इसको देख लें, ये वैसे ऑप्शनल स्टेप है, अगर आप इसको ना भी करें तो इससे फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आप इसको नहीं करेंगे, अगर आप शेयर करेंगे आ, किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के ऊपर, तो सिर्फ आपका एक लिंक जाएगा और एक हेडिंग जाएगी उसके साथ। अगर आप इसको ऐड करते हैं, फॉर एग्जांपल हॉलीडे प्रमोशंस वगैरह लिखा हुआ है, मैं भी यहाँ पे हॉलीडे प्रमोशंस लिख देता हूँ, इसका नाम हॉलीडे प्रमोशंस, और यहाँ पे इमेज का लिंक मेरे पास है, मैं ये दिखा देता हूँ कौन सी इमेज है। और ये काम अगर हम ये फिलअप करते हैं उसके बाद हमारी जो जो भी हमारा लिंक हम लोग शेयर करें वो किस तरह दिखेगा वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। और अगर आप एग्जांपल के तौर पे अगर डिस्क्रिप्शन आपकी आपके उस पोस्ट के रिलेटेड होगी, मैं यहाँ पे गेट टेन परसेंट डिस्काउंट लिख देता हूँ, टेन परसेंट डिस्काउंट। अच्छा, अगर आप ये फिलअप नहीं करते तो आपका सिंपल एक लिंक जाएगा। अगर आप ये फिलअप करते हैं तो मैं इसमें आपको दिखा देता हूँ, ब्लॉग में मैंने इस चीज़ को मेंशन किया है, ये सारे स्टेप्स हम फॉलो कर चुके हैं। देखें, अगर आप इसको वो सारी चीज़ें देखें, holiday promotion get ten percent discount, और ये इमेज का लिंक जो आपने ऐड किया था वो आपकी इमेज इस तरह कुछ व्यू देगी जब आप इसको शेयर करेंगे। अगर आप ये शेयर नहीं करते तो सिर्फ आपका ये वाला लिंक जाएगा, अगर वो चीज़ें आप ऐड नहीं करते तो सिर्फ आपका लिंक जाएगा। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, ऑप्शनल स्टेप पे करना चाहें तो करें, वरना छोड़ दें। अगर आप इसको ट्रैक भी करना चाहें तो इसकी फर्दर जो जो चीज़ें हैं ये भी आप ऐड कर सकते हैं। मैं ऐड नहीं कर रहा, मैं इसको क्रिएट कर दूंगा। हमारा लिंक क्रिएट हो चुका है। अच्छा देखें, ये जो एंड्रॉयड के स्टेप हैं इसमें S H A two fifty six already हम लोग ऐड कर चुके हैं। यहाँ से हम अब इस लिंक को चेक करेंगे कि ये वर्किंग है या नहीं है। तो उसके लिए हमारा जो लिंक जनरेट हुआ है, मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ। हम यहाँ पे आए, अच्छा स्लैश के बाद वाला जो है N A X Z S जो भी आपका हो वहाँ पे आपने इसको रिमूव कर देना है, और ये बेसिक जो है पेज डॉट लिंक तक ही रहने देना है इसको। और उसके बाद आपने ये लाइन ऑफ कोड इसको कॉपी कर लेना है स्लैश के बाद। अच्छा, यहाँ पे आपने वेरीफाई कर लेना है कि आपका पैकेज का नेम वही हो जो आपने ऐड किया था, और ये फिंगरप्रिंट को भी देख लेना है। Firebase Dynamic Link है वो इंप्लीमेंट हो चुका है। अगर वो इंप्लीमेंट नहीं हुआ होता तो इस तरह की जो डिटेल्स हमें मिल रही है नहीं मिलती, कोई ना कोई एरर आ जाता। अब हम इसके यूजेज देखेंगे, इसको हम अपनी ऐप में किस तरह यूज़ कर सकते हैं। जो हमारी पोस्ट डिटेल है यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे हम एक फंक्शन क्रिएट करेंगे जो हमें लिंक जनरेट करके देगा। इम्पोर्ट स्टेटमेंट है Dynamic Link की, पे एक फंक्शन क्रिएट करते हैं, जनरेट लिंक, ट्राई कैच के अंदर इसको रखेंगे हम लोग, ताकि अगर कोई एरर आता है इन केस तो हमारी ऐप क्रैश ना हो। Const link is equal to await dynamic links इसको कॉल करेंगे डॉट बिल्ड, बल्कि build short link, dot build short link, और इसके अंदर हमने एक ऑब्जेक्ट पास करना है। एसिंक अवेट को यूज़ करने के लिए हमें फंक्शन को एस एसिंक क्रिएट एसिंक बनाना पड़ता है, उसके बाद ही हम अवेट लगा सकते हैं। तो यहाँ पे हमें एक ऑब्जेक्ट पास करना है जिसके पैरामीटर्स हैं। एक लिंक हो गया हमारे पास, लिंक हमारा कौन सा होगा। अच्छा, यहाँ पे मैं सिंपल स्ट्रिंग्स को यूज़ नहीं करूँगा, बैकटिक्स को यूज़ करूँगा, क्योंकि हमें यहाँ पे पैरामीटर्स भी, क्वेरी पैरामीटर्स भी ऐड करना है। उसके लिए जो हमारा सबसे पहले हमारा जो बेस लिंक है मैं वो हम लोग गेट कर लेते हैं। यहाँ पे हमारे ऐप के अंदर आए और सिंपल आपने यहाँ से इसको कॉपी कर लेना है, इसको ऐड कर दें। अच्छा, ये तो हमारा बेस लिंक हो गया। अब शॉर्ट लिंक कौन सा जनरेट करना है? शॉर्ट लिंक जनरेट करने के लिए मैं यहाँ पे एक क्वेरी पैरामीटर्स लिखने का प्रोसीजर होता है। हम क्वेश्चन मार्क लगाते हैं और उसके बाद की देते हैं, फिर उसकी वैल्यू देते हैं। Product ID is equal to post ID. अच्छा, ये है तो वैसे प्रोडक्ट मैंने पोस्ट आईडी के नाम से स्टेट बनाई, वैसे कोई इशू नहीं है। और आप नाम स्टेट का कुछ भी दे सकते हैं, या अगर आप देखें, अगर हम इसको होम स्क्रीन पे देखें, मैं यहाँ पे इसको जब पास करवा रहा हूँ नेविगेट करते वक्त, तो यहाँ पे पोस्ट आईडी के नाम से है, जिसमें मैं आइटम आईडी पास करवा रहा हूँ। ये आपको कोड जो है यहाँ पे ब्लॉग में भी मिल जाएगा, मेरे Blogpost के अंदर भी मिल जाएगा, आप यहाँ से इसको ले सकते हैं। होम का भी कोड मैंने यहाँ पे प्रोवाइड किया है, होम स्क्रीन का भी, और जो product detail है उसका भी ऐड किया है। अच्छा, यहाँ पे मैं स्टेट जो हमारी है वो प्रोडक्ट आईडी के नाम से, तो इससे आपने कंफ्यूज नहीं होना, क्योंकि यहाँ पे हम लोग प्रोडक्ट इससे पास कर रहे हैं, प्रोडक्ट के नाम से ही मैं पास कर रहा हूँ यहाँ पे। इस चीज़ का आपने ख्याल करना है। डोमेन प्रीफिक्स ऐड करना है, हमारी डोमेन का प्रीफिक्स जो है, अच्छा डोमेन प्रीफिक्स कौन सा है हमारा, पेज लिंक तक कॉपी कर लेना है, कॉपी डोमेन प्रीफिक्स ये ऐड कर दिया। अब थर्ड वैल्यू हमारे पास इसकी थर्ड की है एंड्रॉयड, यहाँ पे हमने पैकेज का नाम ऐड करना है, वही सेम पैकेज का नेम जो हमने फायरबेस के अंदर ऐड किया था, और इसको सेव कर दें। ये देखें, इसका ये एक फंक्शन है, इसका पहले पैरामीटर में हमने एक ऑब्जेक्ट पास किया, इसके दूसरे पैरामीटर में deep links dot short link type dot जाएगा, ये आपने पास करवा देना है इसको। उसके बाद आप यहाँ से चेक करने के लिए कि लिंक जो है वो किस तरह का जनरेट हो रहा है, कंसोल लगा देते हैं हम लोग। अच्छा, मैं यहाँ पे इस फंक्शन को, जनरेट लिंक वाले फंक्शन को दूसरे फंक्शन के अंदर इस्तेमाल करूँगा, तो इसलिए मैं इसको रिटर्न करवा देता हूँ। कंसोल अगर इन केस कोई एरर आ जाता है इस प्रोसेस के अंदर लिंक जनरेट करते वक्त, तो ये हमें यहाँ पे शो कर देगा, हमारी ऐप क्रैश नहीं करेगा। जनरेट लिंक हो गया। अब यहाँ पे एक दूसरा फंक्शन हम लोग क्रिएट करते हैं शेयर प्रोडक्ट के नाम से। मैं लिखूँगा const share product is equal to एक हमारा arrow function const get link is equal to, अच्छा इसको भी हम एसिंक करते हैं, एसिंक फंक्शन क्रिएट करते हैं, अवेट लगाएंगे यहाँ पे, जनरेट लिंक को यहाँ पे कॉल कर देंगे और उसके बाद हम एक और ट्राई कैच लगा देते हैं, क्योंकि यहाँ पे हम यहाँ पे शेयर यूज़ करने वाले हैं इसका, उसमें भी इश्यूज़ वगैरह आते हैं, तो उससे भी बचने के लिए हम लोग यहाँ पे, मैं यहाँ पे लिखता हूँ शेयर, शेयर जो React Native का है आपने वो इंपोर्ट कर लेना है, शेयर डॉट शेयर, और यहाँ पे भी हमने एक ऑब्जेक्ट पास करना है, इसमें मैसेज के अंदर ही हम लोग इसका लिंक भेज देते हैं, गेट लिंक शेयर एरर, ताकि हमें पता लग जाए कि किस फंक्शन में एरर हमें आया है। जब हमने शेयर product का जो फंक्शन क्रिएट किया है उसको हम कॉल करवाएंगे ऑन प्रेस, इसको मैं कॉल करवा देता हूँ यहाँ पे। ये हमारा प्रोजेक्ट आ चुका है, यहाँ हमारी पोस्ट डिटेल, और इसको मैं सेव करूँगा यहाँ से। अच्छा, जो लाइन ऑफ कोड था वो तो हम ऐड कर चुके हैं, अब अपने प्रोजेक्ट को रन कर देते हैं। एन पी एक्स। अच्छा, ये प्रोजेक्ट स्टार्ट होने में थोड़ा टाइम लेगा, मैं वीडियो को पोस्ट करूँ फिर उसके बाद हम लोग यहाँ से कंटिन्यू करेंगे। अच्छा, हमारा जो प्रोजेक्ट है वो रन हो चुका है और इसको मैंने अपने मोबाइल डिवाइस में ओपन किया है क्योंकि हम इस ताकि deep linking को सही से चेक कर सकें इसलिए। और ये वाइजर नाम की ऐप है, इसके थ्रू मैं इसको मिरर करवा रहा हूँ अपने मोबाइल डिवाइस को, आप यूज़ कर सकते हैं अगर यूज़ करना चाहें तो। अब सिंपल हम लोग टेस्ट कर लेते हैं जो हमारा लिंक हमने क्रिएट वो चल रहा है या नहीं चल रहा है, जो हमने फंक्शन लगाया लिंक जनरेट करने के लिए। एक स्पेसिफिक product को मैंने ओपन किया, यहाँ से मैं शेयर product करता हूँ और देखें यहाँ कंसोल में भी हमें लिंक मिल गया, उसने लिंक जनरेट करके दे दिया और यहाँ पे हमें शेयर करने का भी वो ऑप्शन दे रहा है। अगर मैं शेयर करना चाहूँ तो यहाँ से कर सकता हूँ। मैं इसको सिंपली कॉपी करूँगा। अब हमें हैंडलिंग करनी है अपनी ऐप डॉट जे एस की फाइल में। यहाँ पे जब जो भी यूज़र उस पर उस लिंक पे क्लिक करेगा तो हमें यहाँ पे वो लिंक हमें मिल जाएगा। अच्छा, उसको किस तरह हम लोग करेंगे, क्योंकि हमें अगर हमारे पास लिंक आया, एक स्पेसिफिक आईडी हमने जो यहाँ से पास की है लिंक के थ्रू, उस आईडी को हमें नेविगेट भी तो करवाना होगा। नेविगेट करवाने के लिए हम, हम यहाँ पे एक कंपोनेंट क्रिएट करेंगे ताकि हम उसको नेविगेशन तभी यूज़ कर सकते हैं जब हम नेविगेशन कंटेनर के अंदर हों। तो इसलिए हम एक कंपोनेंट यहाँ पे क्रिएट करेंगे और यहाँ पे उसको नेविगेशन कंटेनर के अंदर कॉल करवा देंगे। कॉन्स्ट हैंडल deep linking, एक एरो फंक्शन क्रिएट करेंगे। सिंपल हमारे जिस तरह कंपोनेंट होता है, कंपोनेंट में रिटर्न स्टेटमेंट बहुत लाजमी होती है, तो रिटर्न में नल करवा दूंगा क्योंकि इसमें हमें कोई शो नहीं करवाना, सिर्फ एक फंक्शन चलाना है यहाँ पे। और यहाँ पे मैं इसको कॉल करवा देता हूँ हैंडल deep linking सिंपल।
उसके बाद इसके अंदर एक फंक्शन चलाना है जो हैंडलिंग करेगा हैंडल लिंक्स, जो हमें लिंक मिलेगा handle link is equal to, उसको हम स्प्लिट करवाएंगे और यूज़ करेंगे। ये एक एसिंक फंक्शन होगा, इसमें हम एक लिंक पास करेंगे जो लिंक हमें मिलेगा। Let product ID is equal to link. अच्छा, लिंक में हम, क्योंकि मैं तो पहले कर चुका हूँ इसलिए मुझे पता है, लिंक में एक हमें ऑब्जेक्ट आता है इस लिंक के अंदर, और वहाँ से हमें यूआरएल को निकालना होता है। तो वो हम किस तरह देख सकते हैं, मैं आपको यहाँ पे चेक करवा देता हूँ। उस लिंक पे क्लिक करने के बाद हमें किस तरह का डेटा मिलता है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। एक यूज़ इफेक्ट लगाता हूँ मैं यहाँ पे, यूज़ इफेक्ट, एक एम्प्टी डिपेंडेंसी देते हैं इसको, कॉन्स्ट सब्सक्राइब, Dynamic link को यहाँ पे भी इंपोर्ट कर लेना, इंपोर्ट स्टेटमेंट हम यहाँ से ले लेते हैं। Dynamic links इसको कॉल किया, डॉट ऑन लिंक, ये जो हमारा फंक्शन है हैंडल लिंक, इसको हम कॉल करवा देंगे इसके अंदर। जैसे इसको कॉल करवाएंगे तो इसके अंदर बाय डिफ़ॉल्ट ही हमें एक ऑब्जेक्ट मिल जाएगा जिसको मैंने लिंक के नाम से वहाँ एक पैरामीटर में हमें लिंक के नाम से मैंने यहाँ पे लिखा है इसको, product ID is equal to link. और अगर इसको हम कंसोल करके देखें कि हमें क्या मिलता है तो मैं वो आपको चेक करवा देता हूँ कि हमें एक प्रोजेक्ट, एक ऑब्जेक्ट मिलता है जिसमें हमारे पास, मैं इसको चेक करवाता हूँ आपको, इसको कॉल करवा दिया और हम लिखेंगे नेविगेशन डॉट नेविगेट, मैं इसको शेयर करता हूँ प्रोडक्ट। अब यहाँ पे इसमें क्लिक करता हूँ और मैं आपको दिखाता हूँ कि हमें कंसोल में क्या मिलता है। क्रोम सेलेक्ट कर ये आपको कंसोल करवाया था लिंक को। अब लिंक के अंदर हमें ये सारी चीज़ें मिल रही हैं और हमें सिर्फ जो चाहिए वो हमारा यूआरएल है। हम क्या करेंगे, लिंक डॉट यूआरएल, तो ये यूआरएल हमें मिल जाएगा और यहाँ से हम स्प्लिट करवा लेंगे आईडी को, product ID is equal to one. यहाँ पे हम इसको कहेंगे डॉट, हम इसको स्प्लिट करवा लेंगे, डॉट स्प्लिट, स्प्लिट किससे करेंगे, is equal to से, डॉट डॉट पॉप कर देंगे। अच्छा, पॉप का क्या मतलब होता है, जब हम स्प्लिट करेंगे इसको तो वो is equal to से पहले स्प्लिट का मेथड क्या करता है कि एरे बनाता है, is equal to से पहले जो होगा उसको एक स्ट्रिंग में ले लेगा, एरे ऑफ स्ट्रिंग बनेगी, और एक जो is equal to के बाद होगा उसको स्ट्रिंग में ले लेगा। तो हमें बाद वाला चाहिए, मतलब लास्ट वाला एरे ऑफ स्ट्रिंग जो है हमारे पास वो चाहिए। उसके लिए हम पॉप लगाते हैं। पॉप हमें क्या करता है, जो लास्ट इंडेक्स होता है एरे का वो दे देता है, तो हमें वन मिल जाएगा इस प्रोडक्ट आईडी के अंदर। कंसोल के अंदर ये हमें मिल जाएगा। प्रोडक्ट आईडी हमें मिल गई। हमने क्या करना है, सिंपल इसको नेविगेट करना है। नेविगेट करने के लिए हमारे पास एक हुक होता है यूज़ नेविगेशन डिटेल मेरी स्क्रीन का नाम है। सेकंड पैरामीटर में हम लोग एक ऑब्जेक्ट पास करते हैं, product आईडी, और सेकंड प्रोडक्ट हमारी है। मैं इसको करता हूँ शेयर, व्हाट्सएप पे शेयर करने लगा। अच्छा, उससे पहले मैं ये करता हूँ कि इस ऐप पे जाके हम इसको होम पेज पे लेके जाते हैं, ताकि आपको ये हो कि फिर उस स्पेसिफिक प्रोडक्ट पे वो नेविगेट कर भी रहा है कि नहीं कर रहा। यहाँ से अब मैं इसको सेंड करता हूँ, क्लिक करता हूँ, मैं क्रोम सेलेक्ट कर रहा हूँ। ये देखें, पहले वो होम के ऊपर आया। फॉर एग्जांपल ये दूसरे यूज़र की ऐप है और उसको वो नेविगेट करके इस स्पेसिफिक product detail के ऊपर लेके चला गया है। आज की वीडियो में इतना ही गाइस। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और मुझे इस ऑसम React Native की जो जर्नी है इसमें सपोर्ट करें। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।